नमस्कार दोस्त, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग स्वस्थ होंगे और अपनी पढ़ाई में व्यस्त होंगे। तो दोस्तों आज हम बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों को लेकर के उपस्थित हैं जो कि आधारित है ह्यूमन इवोल्यूशन पर। ह्यूमन इवोल्यूशन से प्रत्येक एग्जाम में लगभग एक या दो प्रश्न आ ही रहे हैं। तो आज का ही हमारा जो सीरीज है इससे आप देखना बिल्कुल ना भूलिए और बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों को हम लेकर उपस्थित हैं। तो आज का पहला प्रश्न क्या कह रहा है दोस्त, पहले प्रश्न को हम देखते हैं। कह रहा किसकी कपाल क्षमता सबसे अधिक है? कह रहा किसकी कपाल क्षमता सबसे अधिक है। अगर ह्यूमन इवोल्यूशन की बात करें तो हमने आपको बताया था ह्यूमन के बारे में कि कैसे इसकी सीरीज याद रखेंगे। राज पीएनसी, राज पीएनसी, और यहीं पर हमने राह एच साइलेंट कर रखा था। आर का मतलब रामापिथेकस, ए का मतलब ऑस्ट्रेलोपिथेकस और एच का मतलब होमो हैबिलिस हैंडीमैन, और जे का मतलब जावा मैन ऐप, और पी का मतलब पेकिंग मैन, और एन का मतलब निएंडरथल, और सी का मतलब क्रोमैग्नान मैन। ठीक है, ये हमने सीरीज बताया था। ये ऐसे ये धीरे धीरे क्या हुए थे, विकसित हुए थे। अब इन सभी में से कह रहा किसकी कपाल क्षमता सबसे अधिक है, कह रहा मनुष्य की, कि निएंडरथल मैन की, पेकिंग मैन की, क्रोमैग्नान मानव की। तो किसकी कपाल क्षमता सबसे ज्यादा है, higher cranial capacity is found in. तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्त, इसका सही जवाब है D number, Cro Magnon man. Cro Magnon man इसका सही जवाब है। क्रोमैग्नान मैन की जो क्रैनियल कैपेसिटी थी सबसे हाईएस्ट थी। ठीक है, कितनी थी? लगभग थी 1650 सीसी। कितनी? लगभग 1650 सीसी थी किसकी? क्रोमैग्नान मैन की। अगर हम पेकिंग मैन की बात करें तो पेकिंग मैन की कितनी थी? तो इसकी थी 850 से 1300 लगभग थी। कितनी? 850 से 1300 सीसी तक थी पेकिंग मैन की। और निएंडरथल मैन की कितनी थी? लगभग 1400 सीसी थी। कितनी थी? लगभग 1400 सीसी थी। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो गया? D number. अगर क्रोमैग्नान मैन को आप देखना चाहें तो आप बिल्कुल देख भी सकते हैं। तो देखिए दोस्त, ये ये क्रोमैग्नान मैन, अब इसे देखकर आपका जी में कुछ विचलन, कुछ हलचल तो हुई ही होगी। आप इसे देख रहे होंगे बिल्कुल ये तो एकदम भोंदू की तरह दिख रहे हैं, लेकिन ये तो बिल्कुल देखिए हीरो और ये हीरोनी, हीरोनी की तरह दिखाई दे रही भाई। ठीक है, इसको आप देख रहे हैं बिल्कुल जी ललचाए रहा न जाए। ये थे क्रोमैग्नान मैन, इनकी हाईएस्ट क्रैनियल कैपेसिटी। इसके बारे में अभी हम और भी बात करने वाले हैं, क्योंकि ये जंतुओं का पालन यहीं से प्रारंभ हुआ था। इन्होंने ही जंतुओं का सबसे पहले पालन प्रारंभ किया था। चलिए और हम बात करते हैं आगे अगले प्रश्न के बारे में। ठीक है, अगला प्रश्न क्या कह रहा है दोस्त? दूसरा प्रश्न कह रहा है कि मनुष्य के जैव विकासी इतिहास में टखने अर्थात एंकल की अस्थि सर्वप्रथम किसमें विकसित हुई थी? ठीक है, टखने की अस्थि सर्वप्रथम किसमें विकसित हुई थी? कह रहा है कि होमो सैपियंस फॉसिलिस में, होमो सैपियंस निएंडरथेलेंसिस में, होमो इरेक्टस में, होमो हैबिलिस में। In the evolutionary history of man the ankle bone was well developed first in. सबसे पहले किस में डेवलप हुई थी? इसका सही जवाब क्या होगा मेरे भाई? इसका सही आंसर क्या होगा? तो इस टखने की जो अस्थि है सर्वप्रथम किसमें विकसित हुई थी? तो हुई थी होमो सैपियंस निएंडरथेलेंसिस में। होमो सैपियंस निएंडरथेलेंसिस अर्थात इसका सही आंसर क्या है? बी इसका राइट आंसर है। कौन सा? बी इसका सही जवाब है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर हम तीन की बात करते हैं कि तीन नंबर में क्या कह रहा है। देखिए तीन हमने ये जो आपको बताया था फार्मूला राज पी एन सी, इसका अर्थ क्या है?
आर का मतलब क्या? रामापिथेकस, इसकी जीवाश्म की खोज किसने किया था? जी लेविस ने। और ए का मतलब ऑस्ट्रेलोपिथेकस, रेयंड, रेमंड डार्ट ने की थी, कहाँ से? अफ्रीका से। और जे का मतलब जावा मैन ऐप, और इससे इसकी जीवाश्म की खोज डुबोइस ने की थी। पी का मतलब पेकिंग मैन, पेकिंग मैन इसकी खोज डब्ल्यू सी पी पेई और एन निएंडरथल मैन फुलहार्ट ने, सॉरी फुहल रॉट ने, और सी क्रोमैग्नान मैन, और इसकी जीवाश्म की खोज मैकग्रेगर ने की थी, ठीक है। और इसकी कपाल क्षमता भी मैंने नोट किया था। तो चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। और बाकी एच तो हैंडीमैन होमो हैबिलिस है। देखिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, तीन नंबर का, जावा मानव की खोज की थी, जावा मानव की खोज किसने की थी? अब यही क्वेश्चन आ गया भाई, अभी मैंने आपको बताया कि जावा मानव की खोज किसने की थी। कह रहा है कि डब्ल्यू सी पी ए ने, यूजीन डुबोई ने, डार्विन ने, Robert Brown. Robert Brown Dubois तो सॉरी डार्विन तो बिल्कुल नहीं होंगे। अब यहाँ डुबोई की बात आ रही है और पेई की बात आ रही है, तो ठीक है। अब पेई ने Peking man, P for Pei, P for Peking man, इन्होंने पेकिंग मैन की खोज की थी। तो अब यहाँ एक ही ऑप्शन बचता है, यूजीन डुबोई। यूजीन डुबोई ने किसकी खोज खोज की थी भाई? जावा मानव की खोज की थी यूजीन डुबोई, ठीक है, डुबोइस। अब ये इसका सही आंसर क्या हो गया? बी इसका राइट आंसर है। चलिए अगले क्वेश्चन की अगर हम बात करें दोस्त, अगले क्वेश्चन की, तो यहाँ पर देखिए, देखिए मैं आपके लिए हमेशा सिलेक्टिव प्रश्न लेकर के आता हूँ भाई, आपका सिलेक्शन होना मायने रखता है। और एक कहावत है, अगर आपको सिलेक्शन लेना है तो उन्हीं प्रश्नों को आप देखिए जो कि पूरे आपके सीरीज पैटर्न के अनुसार, जो आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग है, उस पर पूरा आप गहन अध्ययन कर लीजिए तो आपका सिलेक्शन श्योर हो जाएगा, ठीक है। चार नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है? चार नंबर के क्वेश्चन में कह रहा है पिथेकैंथ्रोपस जावा कपि मानव का प्राणी वैज्ञानिक नाम है, और जावा मनुष्य का यहाँ प्राण वैज्ञानिक नाम पूछ रहा है। कह रहा है होमो इरेक्टस है, साइनेंथ्रोपस है, ऑस्ट्रेलोपिथेकस है कि होमो सेपियंस है। इसका सही जवाब क्या है दोस्त? इसका सही जवाब क्या है? इसका जो राइट आंसर होमो सेपियंस तो होगा नहीं, ऑस्ट्रेलोपिथेकस तो होगा नहीं, ऑस्ट्रेलोपिथेकस और साइनेंथ्रोपस, और यहाँ पर एक नाम आ रहा है पिथेंकोथ्रोपस को, अब साइनेंथ्रोपस तो होगा नहीं पिथेंकोथ्रोपस का, होमो इरेक्टस। इसका राइट आंसर क्या है भाई? होमो इरेक्टस इसका सही जवाब है, जावा मानव का पिथेकैंथ्रोपस, ठीक है। जूलॉजिकल नाम इसका क्या है? होमो इरेक्टस, ठीक है। चलिए आगे हम देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर पाँच की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच क्या कह रहा है? कह रहा है होमो इरेक्टस वैज्ञानिक नाम है। होमो इरेक्टस किसका वैज्ञानिक नाम है? अभी हमने बात किया, अभी बात किया, ठीक है। होमो इरेक्टस किसका नाम है? अब होमो इरेक्टस देखिए, Homo erectus is the scientific name of, Homo erectus किसका साइंटिफिक नेम है? अब यहाँ दो की बात आती है, ठीक है। कितनी बात आती है मेरे भाई? दो की बात आती है। अब यहाँ इसका जो राइट आंसर है क्या होगा? Java and Peking man, African man, Peking man, Java man. अब यहाँ जावा एंड पेकिंग मैन दोनों हैं, तो इसका सही जवाब क्या होगा? Java and Peking man. अब आप सोच रहे होंगे कि जावा और पेकिंग मैन दोनों का नाम क्या है? होमो इरेक्टस है। ऐसा नहीं है, दोनों का होमो इरेक्टस नहीं है। जो जावा मैन है इसका नाम है Homo erectus erectus, Homo erectus erectus इसका नाम है, ठीक है। किसका? होमो इरेक्टस, ये अर्थात जावा मैन का।
जावा मैन का होमो इरेक्टस इरेक्टस है। और पेकिंग मानव का क्या नाम है भाई? जो पेकिंग मैन है इसका नाम है होमो इरेक्टस पेकियंसिस, होमो इरेक्टस पेकिएंसिस इसका नाम है, ठीक है। तो होमो इरेक्टस यहाँ पर भी आया और होमो इरेक्टस यहाँ पर भी आया। अब यहाँ इरेक्टस इरेक्टस हो गया, यहाँ इरेक्टस पेकियंसिस हो गया, ठीक है। तो होमो इरेक्टस आप कह सकते हैं कि नाम यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा, ए इसका सही जवाब होगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर छह की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर छह में क्या कह रहा है? कह रहा है वर्तमान मानव का संभावित सीधा पूर्वज हो सकता है। द मोस्ट रिसेंट और nearest and direct ancestor of present man was possibly, ठीक है। इसका सीधा वर्तमान मानव का संभावित सीधा पूर्वज कौन हो सकता है? कह रहा है निएंडरथल हो सकता है, क्रोमैग्नान, कि जावा का मानव, होमो इरेक्टस पेकियंसिस। तो इसका सही जवाब क्या है दोस्त? इसका जो सही जवाब है वह है क्रोमैग्नान मानव, ठीक है। क्रोमैग्नान मानव बी इसका राइट आंसर है, बी नंबर इसका सही जवाब है। देखिए क्रोमैग्नान, थोड़ा सा इसके बारे में अगर हम बात करें क्रोमैग्नान के बारे में, डायरेक्ट एंसेस्टर ही कहलाता है प्रेजेंट मैन का, क्योंकि ये गुफाओं में रहते थे। कहाँ रहते थे? गुफाओं में। और आज जो है उसी का परिवर्तित रूप आज हम लोग मकान बना के रह रहे हैं। और ये भोजन को अग्नि में पका करके खाया करते थे और इनमें जो है कलाकारी के भी गुण थे, ठीक है। ये कलाकारी के भी इसमें गुण थे। किसमें भाई? ये थे क्रोमैग्नान में। क्रोमैग्नान मानव की ये विशेषता है। और ये क्यों कि देखिए अगर एक क्वेश्चन पूछ लेगा कि क्रोमैग्नान मानव में जंतुओं का जो पालन शुरू किया तो इन्होंने ही किया था, और गुफाओं में रंगीन चित्रकारी भी किया करते थे क्रोमैग्नान मान, तो इसका सीधा संबंध है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर हम सात की बात करें तो क्वेश्चन नंबर सात में क्या कह रहा है? कह रहा है निम्नलिखित में से मनुष्य का सबसे निकट संबंधी, देखिए मनुष्य का सबसे निकट संबंधी फिर से आ गया एक बार। अब कह रहा है orangutan, Java man, Cro Magnon man, Heidelberg man. अब इसका सही जवाब क्या होगा? अब इसका सही जवाब क्या? वही तो क्रोमैग्नान ही तो होगा। इसका राइट आंसर क्या है? सी नंबर। ये एलटी ग्रेड परीक्षा का ये क्वेश्चन है, एलटी ग्रेड एग्जाम में यह पूछ लिया गया है। चलिए क्वेश्चन नंबर हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर आठ की। क्वेश्चन नंबर आठ में क्या कह रहा है? कह रहा है निम्नलिखित में से मनुष्य का सबसे निकट संबंधी है। निम्नलिखित में से मनुष्य का सबसे निकट संबंधी कौन है? कह रहा है, अच्छा ये रिपीटेड क्वेश्चन हो गया भाई, रिपीटेड क्वेश्चन हो गया, मनुष्य का सबसे निकट संबंधी, ये रिपीटेड क्वेश्चन। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर हम नौ की तरफ बढ़ते हैं। आधुनिक मानव का निकट संबंधी है, आधुनिक मानव का निकट संबंधी है, कह रहा है औरंग उटान, गिब्बन, चिंपैंजी, गोरिल्ला। अब यहाँ वो सब नाम नहीं दिया, अब यहाँ पर ऐसा दे दिया कि आधुनिक मानव का निकट संबंधी कौन है। ये TGT Biology 2010 का क्वेश्चन है। तो इसका सही जवाब क्या होगा भाई? इसका सही जवाब है चिंपैंजी। क्या होगा? इसका सही जवाब होगा चिंपैंजी, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर हम दस की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर दस क्या कह रहा है? कह रहा है क्रोमैग्नान मानव था, क्रोमैग्नान मानव कैसा था? क्रोमैग्नान के बारे में हमने विशेषता बताया कि direct ancestor of present man है, और ये कह रहा है फल भक्षी थे, क्या केवल फल वो लोग खाते थे क्या कि आओ भाई आप फल खा लेते हैं और कुछ नहीं खाएंगे, ठीक है। कह रहा, कह रहा है मांसाहारी होते थे, केवल जो है शेर की तरह तो नहीं होते थे। कह रहा शाकाहारी, बिल्कुल शुद्ध शाकाहारी नहीं, सर्वाहारी जी बिल्कुल सर्वाहारी होते थे, जो पाए वही खा डाले, ठीक है, सर्वाहारी। ओमनीवोरस, इसका सही जवाब क्या है? ओमनीवोरस, क्योंकि ये शिकारी थे और कला के शौकीन भी थे। ये कैसे थे? कला के शौकीन भी थे। और एक विशेषता और है इसमें कि मुर्दों का जो मर वर जाते थे तो मुर्दों का क्रियाकलाप भी किया करते थे ये, ठीक है। राम नाम सत्य है। चलिए क्वेश्चन नंबर हम चलते हैं ग्यारह की तरफ भाई। कह रहा है होमो सेपियंस प्रकट हुआ केवल होमो सेपियंस, अब ये कब प्रकट हुआ? कह रहा है बीस हजार वर्षों पहले, कह रहा है दस हजार वर्षों पूर्व, चालीस हजार वर्षों पूर्व, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो होमो सेपियंस का प्रकट हुए, ये आया ये क्वेश्चन भाई, ये इसको बहुत इंपॉर्टेंट, ये ध्यान रखना भाई, नीट में भी ये क्वेश्चन आया था, ठीक है। और ये लगभग कब प्रकट हुए? ये दस हजार वर्ष पहले प्रकट हुए। कौन? होमो सेपियंस, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की हम बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह क्या कह रहा है? कह रहा है निएंडरथल मानव का प्रथम जीवाश्म प्राप्त हुआ। जीवाश्म में से भी क्वेश्चन पूछ लेता है किसका जीवाश्म कहाँ से प्राप्त हुआ, उसका फलाना ढिमका, ठीक है। <laughs> कह रहा है निएंडरथल मानव का जीवाश्म पूछ रहा है कि कहाँ से प्राप्त हुआ निएंडरथल मैन का जीवाश्म, ठीक है। तो मैंने आपको बताया था कि इसके जो निएंडरथल मैन है इसका जो क्रेनियल कैपेसिटी लगभग कितनी होती है, चौदह सौ सीसी होती है निएंडरथल की, ठीक है, चौदह सौ सीसी। और इसकी जो जीवाश्म की खोज किया था वो किया था फुहल रॉट ने। किसने इसके जीवाश्म की खोज किया था? फुहल रॉट ने, ठीक है। और इसका जीवाश्म कहाँ से प्राप्त हुआ था? इसका जीवाश्म प्राप्त हुआ था जर्मनी से। कहाँ से? जर्मनी से प्राप्त हुआ था। तो सी इसका सही जवाब है। कौन सा दोस्त? सी इसका राइट आंसर है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की अगर हम बात करें दोस्त, देखिए जर्मनी की एक निएंडर घाटी थी फुहल, और वहीं निएंडर घाटी से ही फुहल रोड को ही इसके जीवाश्म मिले थे। अगला क्वेश्चन अगर हम देखें, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है दोस्त, क्वेश्चन नंबर तेरह देखिए, अब कह रहा है ancestor of man who first stood erect, यानी मानव का पूर्वज कौन है जो सबसे पहले खड़ा हुआ था, ठीक है, खड़ा हुआ था, यानी पहले तो चलते थे उछल उछल के, लेकिन अब खड़ा होकर के कह रहा है कौन था मानव का एंसिस्टर जो खड़ा होकर के चलता था। कह रहा ऑस्ट्रेलोपिथेकस था, क्रोमैग्नान मानव था, पेकिंग मैन था, जावा मानव था, ठीक है। तो इसका सही जवाब क्या है दोस्त? इसका राइट आंसर है ऑस्ट्रेलोपिथेकस था जो सबसे पहले खड़ा हुआ था, ठीक है। कौन? ऑस्ट्रेलोपिथेकस, ठीक है। और मैंने बताया था इसकी, इसकी जो है जीवाश्म किसने प्राप्त किया था? रेमंड डार्ट ने, ठीक है। इसका जो क्रेनियल कैपेसिटी थी ये कितनी थी? तीन सौ से पाँच सौ सीसी तक, और ये अफ्रीका से इसके जीवाश्म प्राप्त किए गए थे, ठीक है।
चलिए क्वेश्चन नंबर हम चलते हैं 14 की तरफ, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 14 क्या कह रहा है? कह रहा है in Homo habilis, in Homo habilis, habilis refers to, habilis का अर्थ क्या है, ठीक है, होमो हैबिलिस में कह रहा है ancient man, modern man, tool maker और वंडरिंग स्पीसीज। देखो होमो हैबिलिस हैंडीमैन मैंने बताया था आपको, हैंडीमैन इसका मतलब टूल मेकर, सबसे पहले इन्होंने ही वो अस्त्र शस्त्र बनाना शुरू कर लिया था, टूल मेकर थे, ठीक है, होमो हैबिलिस। इसका सही जवाब क्या है दोस्त? इसका सही जवाब है सी नंबर। क्वेश्चन नंबर हम 15 की अगर बात करें, क्वेश्चन नंबर 15 क्या कह रहा है? कह रहा है fossil man who made cave painting was, यानी कह रहा है कि fossil man who made cave painting, जिन्होंने गुफाओं में चित्रकारी सबसे पहले शुरू किया था, कौन थे? कह रहा क्रोमैग्नान मैन था, जावा मैन था कि ऑस्ट्रेलोपिथेकस पेकिंग मैन। इसका सही जवाब क्या होगा दोस्त? तो इसका सही जवाब है क्रोमैग्नान। क्रोमैग्नान की ही ज़्यादा विशेषता होती है, ठीक है। तो दोस्त हम आपको बता दें, देखिए आपको ऐसा हमने आपको प्रोवाइड भी किया था अपने पिछले लेक्चर में, आपको बारे में इनके बारे में बताया भी था, महत्वपूर्ण बिंदु, ठीक है, महत्वपूर्ण बिंदुओं के बारे में बताया था, जैसे ऑस्ट्रेलोपिथेकस हो गया, इसकी ओरिजिन कहाँ से, और होमो हैबिलिस हो गया, और इसका जो है हैंडीमैन टूल मेकर कहा जाता है, और इसका इन्होंने औजार सबसे पहले बनाना प्रारंभ किया था, इस कारण टूल मेकर जावा मैन के बारे में, फिर इसका जूलॉजिकल नेम, इसकी विशेषता आग का प्रयोग किया था, Peking man, Neanderthal, Cro Magnon, Homo sapiens और द मैन ऑफ फ्यूचर, ठीक है। तो इनके बारे में हमने आपको बताया भी था। तो चलिए आज के हमारे इस लेक्चर में दोस्त बस यहीं तक रखते हैं, और ऐसे ही लेक्चर पाने के लिए आप हमारे चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। चलिए ओके, थैंक यू.